दोस्तों किसी भी फसल का खेती करने से फंगस का प्रकोप तो जरूर होता है, लेकिन जब फंगस का प्रकोप होता है तो उसमें फंगिसाइड भी जरूर डाला जाता है। तो किसान भाई सबसे पहला जो फंगिसाइड लेते हैं वो होता है nativo. तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे nativo fungicide के बारे में। nativo fungicide को जब किसान भाई यूज करते हैं तो उसका बेनिफिट सही से नहीं ले पाते हैं, क्योंकि nativo fungicide का बहुत सारे बेनिफिट होता है। तो आज हम इसी के बारे में बात करेंगे, nativo fungicide क्या होता है, इसमें क्या केमिकल कंपोजिशन दिया हुआ है, इसको फसल में प्रयोग करने से क्या क्या फायदा मिलता है, इसका मोड ऑफ एक्शन क्या है, इसको फसल में प्रयोग करने से कौन कौन सी रोगों को ये एग्जैक्ट में काम करता है, और उसके अलावा बाजार में ये कितने प्राइस के ऊपर मिलता है और इसका डोज कितना है, पूरे डिटेल्स में आज हम इस वीडियो में बायर का nativo fungicide के बारे में बात करेंगे। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। अगर वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कर देना है, और अगर हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि हम इस चैनल पर ऐसे वीडियो डालते रहते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं nativo fungicide क्या होता है। तो nativo fungicide एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम सिस्टमेटिक फंगिसाइड है। ब्रॉड स्पेक्ट्रम यानी एक से ज़्यादा रोगों को एक साथ में कंट्रोल करता है, इसीलिए इसको ब्रॉड स्पेक्ट्रम फंगिसाइड बोलते हैं। और सिस्टमेटिक यानी तो बहुत सारे वीडियो में आप लोगों को बता चुके हैं, फिर भी आप लोगों को एक बार बता देते हैं। सिस्टमेटिक यानी जैसे आप लोग किसी भी फसल में प्रयोग करते हैं तो पहले ये पूरे पौधे में फैल जाता है और उसके बाद ये अंदर से रोगों को कंट्रोल करता है, इसको बोलते हैं सिस्टमेटिक। तो ये दोनों तरीके से अच्छी तरीके से काम करता है। उसके अलावा ये प्रोटेक्टिव और क्यूरेटिव दोनों एक्शन में काम करता है। प्रोटेक्टिव यानी क्या होता है, रोग लगने से पहले अगर nativo को प्रयोग करते हैं तो अच्छा रिजल्ट देता है, और अगर रोग लगने के बाद भी nativo को प्रयोग करते हैं तो भी अच्छा रिजल्ट देता है। और उसके साथ साथ ये फसल का क्वालिटी को भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ा देता है। तो nativo के अंदर क्या ऐसा केमिकल कंपोजिशन दिया हुआ है ताकि इतना अच्छा रिजल्ट मिलता है और इतना अच्छा किसान यूज करते हैं। तो nativo के अंदर आप लोगों को टेबुकोनाजोल फिफ्टी परसेंट दिया हुआ है, जो कि आप लोगों को ट्राइजल ग्रुप से बिलोंग करता है टेबुकोनाजोल। और उसके साथ साथ ट्राइफ्लोक्स्ट्रोबिन जो कि ये स्ट्रोबिलिन ग्रुप से बिलोंग करता है, और ये भी आप लोगों को पच्चीस परसेंट दिया हुआ है। तो दोनों कॉम्बिनेशन एक साथ में मिलता है और डब्ल्यू जी फॉर्मुलेशन में मिलता है। यानी क्या होता है, वेटेबल ग्रेनुअल्स यानी दानेदार सेव की तरह ये देखने को मिलता है। आप दोस्तों बात कर लेते हैं nativo fungicide का मोड ऑफ एक्शन के बारे में। यानी nativo fungicide को हम लोग जब किसी भी फसल में प्रयोग करते हैं तो ये रोगों को कैसे कंट्रोल करता है, यानी फसल में इसका काम करने का सिस्टम क्या होता है। सबसे पहले nativo में आप लोगों को दो टेक्निकल मिलता है, एक तो आता है टेबुकोनाजोल और एक आता है ट्राइफ्लोक्स्ट्रोबिन। तो टेबुकोनाजोल का जो काम करने का सिस्टम होता है, जैसे आप लोग nativo को स्प्रे करते हैं तो फंगस का जो सेल वॉल होता है उसको आगे जर्मिनेट नहीं होने देता है, जिस कारण से फंगस वहीं पर रुक जाता है और अच्छा रिजल्ट देता है। और ट्राइफ्लोक्स्ट्रोबिन का जो काम करने का सिस्टम होता है तो फंगस का जो रेस्पिरेशन सिस्टम होता है उसको ब्लॉक कर देता है, और यही काम करने का तरीका होता है nativo का। और उसके अलावा दोस्तों nativo के अंदर आप लोगों को मेसोसिस्टेमिक एक्शन भी देखने को मिल जाता है। मेसोसिस्टेमिक एक्शन यानी क्या होता है, जैसे आप लोग nativo को किसी भी फसल में आप लोग प्रयोग करते हैं तो वो पत्ते के ऊपर एक फंगिसाइड का लेयर बना देता है, जिस कारण से फंगस वहीं पे रुक जाता है और आगे बढ़ नहीं पाता है, जिस कारण से काफ़ी अच्छा रिजल्ट देता है। और इसीलिए nativo को अगर आप लोग प्रिवेंटिव स्प्रे करते हैं तो फंगस को आने ही नहीं देता है और अच्छा रिजल्ट देता है। और उसके साथ साथ आप लोगों को nativo के अंदर ट्रांसलेमिनार एक्शन भी देखने को मिल जाता है। ट्रांसलेमिनार एक्शन यानी क्या होता है, जैसे आप लोग nativo को किसी भी फसल में प्रयोग करते हैं तो पत्ते के निचले सतह पे ऑटोमेटिकली ये पहुंचा देता है, जिस कारण से फंगस अगर नीचे भी रहता है पत्ते के नीचे तो भी ये काफ़ी अच्छा रिजल्ट दे देता है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं nativo को हम लोग फसल में प्रयोग करने के बाद कौन कौन सी रोगों को ये एग्जैक्ट में काम करता है, यानी इसका डिजीज कंट्रोल क्या है। तो जैसे कि nativo को हमने बहुत सारे अलग अलग फसल में प्रयोग करके देखें, लेकिन हमको जिसमें अच्छा रिजल्ट मिला है उसी रोगों को नाम यहाँ पर हम आपको बता रहे हैं। तो जैसे कि धान में हमने स्प्रे किया है, धान के ऊपर मुझे शीथ ब्लाइट, नेक ब्लास्ट और जो लिप ब्लास्ट होता है, उसके अलावा डर्टी पेनिकल होता है, इस चारों रोगों के ऊपर काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिला है। उसके अलावा अदर क्रॉप की अगर बात की जाए तो जैसे कि मिर्च के ऊपर मुझे डाइबैक और फ्रूट रॉट के ऊपर काफ़ी बढ़िया रिजल्ट मिला है। और उसके अलावा टमाटर में अर्ली ब्लाइट के ऊपर अच्छा रिजल्ट मिला है। उसके अलावा जैसे कि लत्तर जातीय जो फसल होता है जिसमें डाउनी मिल्ड्यू होता है, पाउडरी मिल्ड्यू होता है, उसके ऊपर भी काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिला है। और उसके अलावा जैसे कि गेहूं में आप लोगों को रस्ट डिजीज होता है, उसके ऊपर भी काफ़ी बढ़िया रिजल्ट मिलता है। और उसके साथ साथ ग्राउंड नट यानी जो मूंगफली होता है उसमें भी आप लोगों को टिक्का डिजीज के ऊपर काफ़ी रिजल्ट मिलेगा। nativo को तो बहुत सारे किसान भाई यूज करते हैं, लेकिन सही से इसको यूज नहीं कर पाते हैं, जिस वजह से आप लोगों को अच्छा रिजल्ट भी देखने को नहीं मिलता है। तो अभी आप लोगों को हम प्रैक्टिकली nativo को यूज करके स्प्रे करके अभी दिखाएंगे और अच्छा रिजल्ट के साथ दिखाएंगे। तो जैसे कि हमने यहाँ पर पंद्रह लीटर के पंप लिए हैं और पंद्रह लीटर के पंप में हम यहाँ पर nativo को दस ग्राम डाल रहे हैं, लेकिन आप लोगों को दस से पंद्रह ग्राम डालना है और उसी हिसाब से डालना है कि आपके पौधे में कितना रोगों का प्रकोप है। अगर आपके पौधे में ज़्यादा रोगों का प्रकोप है तो आप लोगों को पंद्रह ग्राम लेना है और अगर आपके पौधे में कम रोगों का प्रकोप है तो आप लोगों को दस ग्राम nativo को लेना है। और इसी तरीके से अगर आप लोग पंद्रह लीटर पानी में nativo को यूज करके रिजल्ट देखते हैं तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिल जाता है। अब काफ़ी सारे किसानों का मन में सवाल आती है कि nativo को जब हम लोग यूज करते हैं तो क्या इसके साथ किसी दूसरे फंगिसाइड को एक साथ में मिला करके यूज कर सकते हैं? तो जी हाँ, आप लोग अगर nativo के साथ किसी भी दूसरे फंगिसाइड को मिलाना चाहते हैं तो भी मिला सकते हैं। अगर आप लोग किसी भी इंसेक्टिसाइड को मिलाना चाहते हैं तो भी मिला सकते हैं और अगर आप लोग किसी भी पी जी आर को मिलाना चाहते हैं तो भी आप लोग मिला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, काफ़ी बढ़िया रिजल्ट देखने को मिलेगा। काफ़ी सारे किसानों का मन में यह भी सवाल होता है कि nativo को जब हम लोग प्रयोग करते हैं और एक से दो घंटा बाद बारिश आ जाता है तो क्या एक सौ परसेंट रिजल्ट देखने को मिलेगा? तो जी हाँ, nativo को यूज करने के बाद अगर आप लोगों को दो घंटा बाद बारिश हो जाता है तो भी आप लोगों को सौ परसेंट रिजल्ट देखने को मिलेगा। अब फाइनली बात कर लेते हैं nativo का पैकिंग और प्राइस के ऊपर। तो मार्केट में आप लोगों को दस ग्राम, पचास ग्राम, सौ ग्राम और पाँच सौ ग्राम के साथ साथ एक के जी का पैकेट भी मिल जाएगा। लेकिन सौ ग्राम का जो अभी का प्राइस है हमारे इधर वो आप लोगों को आठ सौ से नौ सौ रुपये के आसपास मिल जाएगा। बाकी आप लोग के उधर कितने रुपये मिल रहा है आप लोग नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा।
तो ये था दोस्तों nativo fungicide के ऊपर पूरे डिटेल्स में इंफॉर्मेशन। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना है और अगर हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि हम इस चैनल पर ऐसे ही वीडियो डालते रहते हैं।